दोस्तों, डिलीवरी होते ही इलेक्ट्रिक स्कूटर में आग लगी, ये तो मुझे सुनकर बहुत हैरानी हो रहा है और ये जो न्यूज़ फैल रहा है बहुत ही फैल रहा है दोस्तों। तो ये जो अपडेट है दोस्तों 2021 में ये तीसरी बार हो गया है, क्योंकि जो पिछले बार मैंने आपको एक अपडेट दी थी प्योर ईवी प्लूटो 7G model जो रास्ते पर जल रहा था, उसका एक वीडियो क्लिप वायरल हुआ था, मैंने आपको एक अपडेट दी थी। और आज जो ये स्कूटर दोस्तों जल रहा है, मुझे तो मतलब मैं क्या बोलूँ, इस तरह से अगर इलेक्ट्रिक स्कूटर में आग लगी तो बहुत सारे लोग इलेक्ट्रिक स्कूटर को खरीदना ही नहीं पसंद करेंगे, पेट्रोल के वर्जन को ही लेना पसंद करेंगे। तो इस मामले में मैं कुछ नहीं कह पा रहा हूँ। दोस्तों, ये जो मॉडल है, एक वीडियो क्लिप कल से इसकी वायरल होता जा रहा है, इसका नाम है सहारा इवोल्स एक्स वन के मॉडल। ये जो मॉडल है आप देख रहे हैं, एक लोकल ब्रांड इलेक्ट्रिक स्कूटर है। दोस्तों, मैं आपको कोई कभी भी आपको कोई भी लोकल ब्रांड इलेक्ट्रिक स्कूटर की रिव्यू नहीं देता हूं। अच्छे जो है अच्छे प्रोडक्ट है उसके बारे में बताता हूं, क्योंकि कुछ कुछ जो इलेक्ट्रिक स्कूटर है जो 50 से 60 हज़ार के नीचे उनका प्राइस रहती है, जो लोकल ब्रांड है 80 से 90 किलोमीटर आसपास रेंज दिखा देती है, उनके तरफ से दो दवा रहती है, तो वो उनका जो लिथियम आयन का बैटरी है वो उतना हाई पावर और उतना प्राइस के बैटरीज नहीं होता है, तो इसलिए इस सब दिक्कत होता है। तो अगर आप सही कंपनी के इलेक्ट्रिक स्कूटर लेते हो तो आपके लिए अच्छा होगा। तो अगर इस तरह से कोई लोकल ब्रांड लेते हो तो शायद आपको आपके स्कूटर पर भी कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो मैं आपको ये वीडियो दिखाकर, ये न्यूज़ देखकर आपको डरवाना नहीं चाहता हूं, क्योंकि अच्छे प्रोडक्ट लाना ही आपको बेहतर होगा। क्योंकि अगर आप सस्ते में इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीदोगे तो आपको इस तरह से प्रॉब्लम फेस करना होगा। तो सही कंपनी के इलेक्ट्रिक स्कूटर ले लीजिए, आपके लिए सही होगा। तो ये जो मॉडल है saharaEvolsx1 model, sixty से सिक्सटी थाउजेंड से सिक्सटी फाइव थाउजेंड के बीच इसकी प्राइस रहती है, जो कि वन पॉइंट नाइन किलोवाट की लिथियम आयन के बैटरी इसमें इस्तेमाल किया जाता है, जो कि 80 किलोमीटर की सिंगल चार्ज में उसकी रेंज होती है। तो ये अभी जलता हुआ नज़र आ रहा है। दोस्तों, ये वीडियो देखकर तो मुझे तो बहुत हैरानी होगी। आपको ये वीडियो देखकर कैसा फील हो रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और इस तरह की अपडेट वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहना। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। Bye bye, take care.